Hind. I hope you all are doing well. और आज की वीडियो में अपन बात करने वाले हैं physics के बारे में, जो airforceXgroup और navy डब्ल्यू एस एस आर की जो मैंने दो वीडियो डाल दी थी उनके, उनसे आगे की रिगार्डिंग। और आज की वीडियो थोड़ी नोट्स टाइप में बनाई है और I will try कि आगे की वीडियोज़ भी ऐसे बनाऊँ। और हाँ, कल एक भाई कमेंट करके बता रहा है कि यार तुम थंबनेल कुछ अलग लगा रहे हो और बता कुछ और रहे हो। तो मेरे भाई जो क्वेश्चन जो कॉन्सेप्ट मैं बता रहा हूँ उन्हीं से तो क्वेश्चन बनेंगे, अलग से कुछ ही क्वेश्चन नहीं बनने वाले, ठीक है। तो जो कॉन्सेप्ट या फिर जो भी आज जैसे मेन मेन मैंने करें, तो जैसे कि अगर ये वाला है तो यही एक क्वेश्चन है, ठीक। तो आपको इनको अच्छे से याद करना है और इनमें कोई दिक्कत आए या फिर आपको कुछ और चीज़ें चाहिए तो उसके लिए आप मेरे को कमेंट सेक्शन में बताएँ, I will be there to help you. और कोई इंप्रूवमेंट सजेशन कुछ हो तो आप मेरे को दे सकते हैं, ठीक है। बाकी तो यार पढ़-, जैसा करवा रहा हूँ ये काफ़ी हेल्पफुल रहेगा आप लोगों के लिए, इस बात की गारंटी मैं लेता हूँ, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो। सबसे पहली बात कि अगर हमसे पूछ ले कि मेजर ऑफ कन्वर्जेंस और divergence of which a lens introduces in falling in light falling on it, इसका मतलब क्या कि अगर कोई लेंस हमारे पास या फिर ठीक है कैसा भी लेंस है, अगर उस पर कोई लाइट, जब भी कोई लाइट गिर रही है, ठीक है, रे ऑफ लाइट कोई भी गिर रही है, तो कितना उसको कन्वर्ज या डाइवर्ज कर रहा है, उस चीज़ को जो मेज़र करते हैं अपन उसको क्या बोलते हैं, तो उसको बोलते हैं power of lens. Power of lens क्या होती है कि कितना वो एक लाइट को कन्वर्ज और डाइवर्ज करेगा जब उसके ऊपर वो गिरेगी, ठीक है। तो पहला पॉइंट तो ये है। अगला काफ़ी इंपॉर्टेंट है ये, अब जो ये जो तीन लाइनें हैं, ये तीन लाइन, इनसे क्वेश्चन पूछे ही जाते हैं, ठीक। कौन सा कौन सा है कि पावर ऑफ लेंस का formula, power of lens equal to one upon F. F यहाँ पे क्या है हमारे पास, फोकल लेंथ है। क्या है हमारे पास, फोकल लेंथ, किसकी, लेंस की, ठीक, ये हमें दी हुई होगी। इसके बाद ये भी पूछा हुआ क्वेश्चन है कि ऐसा unit of power of lens that is dioptre, ठीक। और इसमें जो फोकल लेंथ है, फोकल लेंथ किसमें होगी, ये होगी सेंटीमीटर में, ये भी आपको याद रखना, किसमें होगी, सेंटीमीटर में। अब जो पावर ऑफ लेंस है वो पॉजिटिव किसके लिए होती है, कन्वर्जिंग लेंस के लिए। और कन्वर्जिंग लेंस क्या होता है, कन्वेक्स। ये भी एक नंबर का क्वेश्चन बन गया। इसमें तीन क्वेश्चन बन सकते हैं, किस कौन से लेंस की पावर पॉजिटिव होती है या फिर कन्वर्जिंग लेंस कौन सा कहलाता है, ठीक। इसी तरीके से पावर नेगेटिव किसके लिए होगी, डाइवर्जिंग लेंस के लिए। और डाइवर्जिंग लेंस कौन सा होता है, कनकेव लेंस, ठीक। तो ये दो चीज़ें हो गई, ठीक। इस हिसाब से आपसे क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं, आप इनको अच्छे से नोट भी करते रहें और समझते भी रहें। अगला क्या है कि अगर हमारे पास चार पाँच या जितने भी दे रखे हैं डिफरेंट डिफरेंट पावर दी हुई है लेंसेज की, ठीक है, कितने भी हो सकते हैं, अगर इन लेंसेज को एक साथ जोड़ दिया जाए, इन पावर वाले लेंसेज को एक साथ अगर रखा जाए, जैसे कि ऐसे सटा सटा के जैसा भी है, ठीक है, कि जितने भी लेंस इनको अगर रखा जाए तो इनकी जो नेट पावर आएगी ना वो क्या आएगी कि इन सारी पावर का जोड़, ठीक है। अगर आपसे कोई बोल दे कि plus four dioptre minus five dioptre plus six dioptre plus eight dioptre, अगर इन चार पावर के लेंस को जोड़ दिया तो टोटल पावर कितनी आएगी, तो ऑब्वियस सी बात है इसको जोड़ेंगे दस दस आठ अठारह, अठारह में से पाँच गए तेरह, तो जो फाइनल जो हमारे पास आएगा, जो फाइनल हमारे उसका क्या आ जाएगा, तेरह डायोप्टर, ठीक है। समझ में आ रहा होगा I hope जो मैं समझाना चाह रहा हूँ। अब इसके बाद आपको एक फॉर्मूला याद रखना है, क्या कि मिनिमम एंगल ऑफ डेविएशन, ठीक है, एंगल ऑफ मिनिमम डेविएशन या मिनिमम एंगल ऑफ डेविएशन, ठीक है। जब भी लाइट प्रिज्म के अंदर ट्रेवल करती है तो कौन सा इंसिडेंस एंगल होगा जिसके लिए डेविएशन का एंगल सबसे कम होगा, ठीक है, उस चीज़ के बारे में बात करें। उसके लिए आपको दो फॉर्मूले याद करने हैं। एक तो क्या रिफ्रैक्टिव इंडेक्स ऑफ प्रिज्म, अगर अपने को मिनिमम एंगल ऑफ डेविएशन दिया हुआ है, ठीक, और एंगल ऑफ प्रिज्म दिया हुआ है, यहाँ पे ए जो है वो एंगल ऑफ प्रिज्म है, ठीक है, तो हम उसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स निकाल सकते हैं। या फिर अगर हमें रिफ्रैक्टिव इंडेक्स दिया हुआ है किसका, प्रिज्म का, और प्रिज्म का एंगल दिया हुआ है, प्रिज्म का एंगल कौन सा होता है, प्रिज्म का एंगल है बेसिकली ये, ये वाला एंगल, ठीक है। तो कहने का मतलब है कि अगर दो चीज़ें अपने को दी हुई तो तीसरी चीज़ अपन निकाल सकते हैं। बाकी इनका फॉर्मूला ही पूछा गया है डायरेक्ट अभी तक जितना मैंने दिए एग्जाम पाँच छः, तो आपको इसमें सिर्फ यही चीज़ मेन याद रखनी है, इनके फॉर्मूले क्या हैं, इन फॉर्मूलों में मीनिंग क्या है। जैसे A angle of prism, D M minimum angle of deviation, mu refractive index of prism, ठीक, ये आपको याद रखना है। अगला, अगला कॉन्सेप्ट क्या है हमारे पास कि splitting of white light into different colours, ठीक है, व्हेन पास थ्रू प्रिज्म। मतलब जैसे ये मैंने एक यहाँ पे डायग्राम देखो, ये डायग्राम है, इसको दोबारा बना के दिखा दूँ। जैसे कि ये मेरे पास प्रिज्म है, इसमें कोई लाइट गई और एक्चुअल में तो इसको ऐसे जाना अगर प्रिज्म नहीं होता, लेकिन ये आ गया तो डेविएट करेगी इस तरीके से, इधर भी थोड़ा डेविएशन, इधर भी थोड़ा डेविएशन, इसी मतलब इस तरीके से सात लाइनें आएंगी। तो ये जो लाइट ऐसे निकल के इधर अलग अलग डेविएट होके जो सात कलर की लाइनें आई हैं, इस फिनोमिना को क्या बोलेंगे, इसको बोलेंगे डिस्पर्जन ऑफ लाइट। और इसमें डिस्पर्जन किस हिसाब से हो रहा है ये देख लो, विबग्योर बनेगा। विबग्योर मतलब ये कलर होंगे जो उसमें जब ये वाइट लाइट, जब वाइट लाइट डिस्पर्स होगी तब, ठीक है। तो इसका मीन नीचे वाला एंगल क्या है, वॉयलेट, ठीक है, सबसे ज़्यादा क्या हो गया ये, मतलब स्कैटर या डेविएट हुआ है। बाद में आई है, बी है, जी, मतलब इनके जो भी मीनिंग आपको इनको मीनिंग याद रख लेना, कोई दिक्कत नहीं है। और इसमें हाँ एक मेन चीज़ आपको याद रखनी क्या कि सबसे ज़्यादा वेवलेंथ, सॉरी सबसे ज़्यादा फ्रीक्वेंसी किसकी है, इसकी है, सबसे कम फ्रीक्वेंसी रेड की। वेवलेंथ देखो इधर इंक्रीजिंग ऑर्डर नीचे की तरफ, तो इसकी वेवलेंथ सबसे कम है और इसकी वेवलेंथ सबसे ज़्यादा है, ठीक। Nu equal to one upon lambda, ठीक, इसी हिसाब से, sorry nu equal to, sorry inversely one upon lambda. इसका मतलब क्या, जिसकी वेवलेंथ ज़्यादा हुई, मैं क्या बोल रहा हूँ, जिसकी वेवलेंथ ज़्यादा हुई, इनवर्सली प्रोपोर्शनल, इसका मतलब क्या है कि जिसकी वेवलेंथ ज़्यादा हुई उसकी फ्रीक्वेंसी कम, जिसकी फ्रीक्वेंसी ज़्यादा हुई उसकी वेवलेंथ कम, ठीक। तो ये देख लो, ये ऑर्डर इंक्रीजिंग फ्रीक्वेंसी का, ये इंक्रीजिंग वेवलेंथ। तो वेवलेंथ किसकी सबसे ज़्यादा, रेड की, और इसीलिए जो अपने सिग्नल वगैरह देखे होंगे आपको रेड कलर के होते हैं। क्यों होते हैं, क्योंकि जो रेड कलर है वो सबसे कम डेविएट होएगा। क्यों सबसे कम डेविएट होगा, क्योंकि इसकी वेवलेंथ है वो सबसे ज़्यादा है। जिसकी वेवलेंथ जितनी ज़्यादा होएगी उतना ही कम वो क्या करेगा, डेविएट करेगा, ठीक।
उसके बाद अगला देखते हैं कि चलो भाई उसको जो लाइट इसकी डिस्पर्स हुई उसको तो अपन ने बोल दिया डिस्पर्जन ऑफ लाइट, लेकिन अब जो उसका पैटर्न जो हुआ वो पैटर्न को क्या बोलते हैं, स्पेक्ट्रम। स्पेक्ट्रम के रिगार्डिंग और बाकी चीज़ें आपको मैं बाद में बताऊंगा, चिंता मत करिए। अभी अगला इसके ऊपर जो फिनोमिना बेस वो देख ले, जो डिस्पर्जन ऑफ सनलाइट है, जो अपने जो रेनबो जो अपन देखते हैं ना, इंद्रधनुष की जो बात करते हैं, इंद्रधनुष इसी का फिनोमिना है किसका, डिस्पर्जन ऑफ लाइट। लेकिन इसमें डिस्पर्जन ऑफ लाइट के साथ साथ और क्या क्या होता है, रिफ्लेक्शन भी होता है, रिफ्लेक्शन भी होता है, ठीक है। रिफ्लेक्शन कैसा वाला होता है वो देख लीजिए एक बार। रिफ्लेक्शन होता है टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन, जो हमारे पास जो जिसमें दो टाइप के रेनबो है, प्राइमरी रेनबो है उसमें एक बार टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन होगा, जो सेकेंडरी रेनबो है उसमें दो बार टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन होगा। ये आपसे क्वेश्चन एक नंबर में पूछा जा सकता है कि एक टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन किस में होगा, प्राइमरी में या सेकेंडरी में, ये या फिर दो किस में होगा, ठीक। इसके बाद अगला कि अमाउंट ऑफ स्कैटरिंग लाइट, जो लाइट जो एटमॉस्फेयर में होती है वो छोटे छोटे पार्टिकल होते हैं उनसे लाइट स्कैटर हो जाती है, ठीक है। तो जो स्कैटरिंग ऑफ लाइट है ना वो इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होती है फोर्थ पावर ऑफ वेवलेंथ, मतलब कितनी अमाउंट ऑफ लाइट स्कैटर होगी वो किससे इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होगी, लैम्डा की पावर चार, ठीक। और इसको क्या बोलते हैं, रेले स्कैटरिंग, ठीक, ये नाम आप याद रख लेना, ठीक। और अगर आपसे पूछ ले कहीं तो क्या आएगा कि inverse proportional to lambda power four, ये आपसे एक नंबर में पूछा जा सकता है। इसके बाद कि ब्लू कलर ऑफ स्काई, जो ब्लू कलर ऑफ स्काई है वो भी स्कैटरिंग की वजह से होता है। ऐसा क्यों? क्योंकि जो ब्लू कलर है ना उसका क्या है कि उसकी वेवलेंथ थोड़ी छोटी है, वेवलेंथ क्या उसकी छोटी है एज कंपेयर टू रेड, ठीक है। तो अगर वेवलेंथ छोटी है तो ऑब्वियस सी बात है ज़्यादा स्कैटर होएगी, ज़्यादा स्कैटर हो जाएगी तो इसका मतलब अपने को ब्लू कलर दिखता है। लेकिन हाँ एक चीज़ और है कि जो विबग्योर जब अपन लिखते हैं V I B G Y O R, तो वॉयलेट कलर है ना उसकी तो और भी छोटी है किससे कंपैरिजन में, ब्लू के। लेकिन वॉयलेट कलर स्कैटर भी बहुत ज़्यादा होता है, लेकिन अपने को वॉयलेट कलर वाली दिखती नहीं है। ऐसा क्यों? दिखने का रीज़न ये है कि जो अपनी आंखें जो हैं, आंखों के लिए जो सेंसिटिव जिसकी अपन बात करते हैं ना, वॉयलेट कलर कम सेंसिटिव है अपनी आंखों की एज कंपेयर टू ब्लू, इसीलिए अपने को कैसा स्काई दिखता है, ब्लू, कब, जब आसमान आस, साफ होता है, ठीक। और एक और जो मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जिसको बोल सकते हैं क्या, कि reddish colour of sun at sunset and sunrise that is due to scattering of light. ये दो क्वेश्चन पूछे हुए हैं, ठीक है, कि जो रेडिश कलर जो होता है अपने सन का वो सनसेट और सनराइज पे किसकी वजह से होता है, स्कैटरिंग ऑफ लाइट की वजह से। I hope आपको ये वीडियो समझ आई होगी। और द आई मतलब जो कल का जो इसी में आगे का टॉपिक रहेगा आई मतलब आँख के बारे में पढ़ेंगे, इसमें क्या क्या क्वेश्चन होगा और उससे रिलेटेड आगे टेलीस्कोप, माइक्रोस्कोप इनके बारे में। और अगर आपको वीडियो पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और किसी को कोई भी दिक्कत हो किसी भी चीज़ की कमेंट सेक्शन में बताएं, या फिर मेरे को मेरे Instagram I D at the rate dream airforceXY पे आप मेरे को मैसेज कर सकते हैं। Thank you, जय हिंद, जय भारत, लगे रहो मेहनत के।